एलो दोस्तों मैस महतो एस्टेटी गुरूब में आपका स्वागत है इस वीडियो माईद्याम से हम स्टेडी करेंगे क्या चीका क्लासिफिकेशन आप एक्सिडेंस एक्सर जेनरल दिखा जाता है कि कोई भी माईनिंग का एक्जाम हो एक्जाम हो उस एक्जाम में लगवग एक या दो कोश्चन जो है क्लासिफिकेशन आप एक्सिजेंस से रहता है तीसे सबसे पहली क्या है एक नवर माईनर इंजरी माईनर इंजरी इप ही जोइन्स हीज डूटी आप्टर ट्वेंटी फोर आवर बट नोट मोर देन सेमें टू आवर एसे एंजरी क्या कहेंगे मा इसके बाद दूसरा नमबर में आपके क्या है रिपेटर इंजरी इप ही जोइन्स हीज डूटी आप्टर सेवेंटी टू आवर और मोर एसे एंजरी क्या कहेंगे हम रिपेटर इंजरी कहेंगे एक सेके न इसके बाद हो गया आपका स्रियस बोडी इंजरी तीसरा नमबर में क्या है स्रियस बोडी इंजरी तो स्रियस बोडी इंजरी में क्या आता है पर्मानेंट लॉश ऑफ एनी पार्ट ऑफ बोडी और फ्रेक्चर अप एनी बोन और जोइन्स अगर एक्सिडेंट में कोई अं आजितु कार्थite कार्थि यानि एक्सिडेंट की कारान अगर एक्सिडेंट की कि सकता है तो इसके लाँ क्या है हम फेटल उन्जरी रेक्रणांगे हम असके ऑंचने में मैंसराल किसुों किस्तों किकसमेगे जिसा एक्सिडेंट हो उसमें जावा चार ओर आशette ये नो के बीच अगर death हुआ तो एसी accident एको हम क्या कहेंगे Major injury कहेंगे एक second का इसके बाद क्या होता है डिजास्टर लांच में क्या है डिजास्टर छे नमर में उसमें अगर डेत जो है परसन क्या दस या उससे अधिक आदमें के डेत हो जाता है एक्सिडेंट के दुरान तो क्या हम उसको कहेंगे डिजास्टर कहेंगे और नोट्स में जैसे याद करने वाले चीज यह है कि आद नोट्स में क्या है, माइनर इंजुरी और रिपोर्टर इंजुरी और इंजुरी के अंदर इंक्लूड नहीं है, थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक किजिए, सब्सक्राइब किजिए, चैनल को धन्यवाद, थैंक यू